Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज का हमारा जो सब्जेक्ट है वो है Pediatric. Pediatric सब्जेक्ट के अंदर भी जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा immediate care of newborn at the birth. ठीक है, आपने बच्चे के पैदा होते ही कौन सी केयर प्रोवाइड करनी होती है उसके बारे में ये हमारा टॉपिक रहेगा। तो देखिए, सबसे पहले आपने क्या करना होता है, deliver the baby on a warm and clean towel. ठीक है, आपने जैसे ही बेबी का birth होता है आपको उसको प्री वार्म टावल के अंदर रिसीव करना होता है। ठीक है, और जो टावल है वो आपका क्लीन होना चाहिए, वार्म होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट जो चीज़ आपने करनी है इसके बाद, establish and maintain a patent airway. Patent का मतलब होता है क्लियर। ठीक है, आपने क्या करना है, जैसे ही आप बेबी को रिसीव करते हो वार्म टावल के अंदर, नेक्स्ट प्रोसीजर आपका क्या रहेगा, एयरवे को मेंटेन करना या एस्टेब्लिश करना। ठीक है, इसको आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो बेबी की पोजीशन यहाँ पे मैटर करेगी, हेड को आप थोड़ा लो कर लीजिए। ठीक है, और फिर आप क्या करोगे, सक्शन करोगे। सक्शन आप नोज से और माउथ से दोनों से करोगे। ठीक है, पहले माउथ से करोगे फिर नोज से करोगे। सक्शनिंग के थ्रू क्या हो जाएगा, आपका जो एयरवे क्लियर हो जाएगा। अगर एयर मतलब माउथ या नोज के अंदर किसी तरह का कोई म्यूकस सब्सटेंस या कोई फ्लूइड है तो वो सक्शनिंग से आपका क्या हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा। नेक्स्ट जो थर्ड चीज़ है वो आपने क्या करनी है, एंश्योर the warmth. ठीक है, जैसे ही आप बेबी को रिसीव कर लेते हो, एयरवे को मेंटेन कर लेते हो, फिर आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है वो है वार्मथ प्रोवाइड करना, यानी बच्चे को हाइपोथर्मिया की कंडीशन से बचा के रखना। ठीक है, क्योंकि आपको पता है हाइपोथर्मिया एक साइलेंट किलर डिजीज होती है Newborn के अंदर। अगर आप टेम्परेचर मेंटेन नहीं करोगे तो बेबी की डेथ भी हो सकती है या फर्दर कॉम्प्लिकेशन भी आ सकती हैं। तो इसके लिए आपने क्या करना है, बेबी को अच्छे से ड्राई करना है। ठीक है, वार्म टावल के अंदर उसको रिसीव करोगे, ड्राई करोगे, जैसे ही टावल गिल्ला हो जाता है दूसरे टावल में आप बेबी को लोगे और अच्छे से रैप करोगे। ठीक है, बेबी का जो हेड है वो अच्छे से रैप होना चाहिए यहाँ पे। नेक्स्ट जो चीज़ हम करेंगे वो रहेगी हमारी असेसमेंट और डॉक्यूमेंटेशन ऑफ बेबीज कंडीशन। ठीक है, असेसमेंट के अंदर आपने फिजिकल एग्जामिनेशन करनी होती है बेबी की, हेड टू टो आप इसके अंदर एग्जामिनेशन करोगे, प्लस जो आपका अपगार स्कोर है वो भी यहीं आता है। ठीक है, डॉक्यूमेंटेशन आप क्या करोगे, बेबी के जो भी वाइटल साइन है या जो भी कंडीशन है at the time of birth वो सारी के सारी आप उसकी फाइल में लिख दोगे। नेक्स्ट जो केयर आप प्रोवाइड करोगे वो है आपकी आई की केयर। ठीक है, आई की केयर कैसे करोगे, आंखों को क्लीन करोगे इनर से आउटर कैंथस की तरफ, किसी तरह का कोई फ्लूइड या ब्लड का कोई पार्टिकल बेबी की आंखों में ना जाए, इस चीज़ का आप ख्याल रखोगे। नेक्स्ट जो चीज़ करोगे आप वो करोगे क्लैंप। ठीक है, and cut the umbilical cord. Umbilical cord को पहले क्लैंप करोगे। ठीक है, इसमें आप आर्टरी फोर्सेप लोगे, उसके उससे क्या करोगे, अम्बिलिकल कॉर्ड को क्लैंप करोगे और फिर कट करोगे। ठीक है, नेक्स्ट जो चीज़ आती है वो है केयर ऑफ स्किन। फिर अपने बेबी की जो स्किन है उसका ख्याल रखना है, मतलब अच्छे से क्लीन करनी है, ड्राई करनी है। नेक्स्ट चीज़ आप क्या करोगे, immediately administer the vitamin K. जैसे ही आप बेबी के असेसमेंट और एयरवे और वार्मथ को मेंटेन कर लेते हो, आप क्या करोगे, फिर विटामिन के का इंजेक्शन लगाओगे। विटामिन के इंजेक्शन आपका क्या करता है, हेल्प करता है फॉर्मेशन ऑफ क्लोटिंग फैक्टर में। ये आपके Number two seven nine ten इन चार क्लोटिंग फैक्टर को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है? क्लोटिंग फैक्टर आपके टोटल थर्टीन होते हैं। क्लोटिंग फैक्टर के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, आप वहाँ से देख सकते हो क्लोटिंग फैक्टर क्या है और कितने होते हैं। यहाँ पे हम बेबी को विटामिन के एडमिनिस्टर कर रहे हैं ताकि क्लोटिंग फैक्टर की फॉर्मेशन हो सके। किन किन क्लोटिंग फैक्टर की? नंबर टू सेवन नाइन टेन ठीक है? और हमने विटामिन के का इंजेक्शन बेबी की थाई में लगाना होता है। थाई के अंदर भी जो आपकी मसल रहेगी वो रहेगी। थाई के अंदर भी आईएम इंजेक्शन आपने लगाना है, मसल रहेगी आपकी वास्टस लेटरलिस, ठीक है? वास्टस लेटरलिस नाम की मसल के अंदर आपने क्या लगाना है? विटामिन के का इंजेक्शन लगाना है। अगर आपका बेबी टर्म बेबी है, यानी सैंतीस हफ़्ते के बाद बाद पैदा हुआ है तो उसको आप इसकी डोज रहेगी one M G I M रहेगा। और अगर आपका बेबी प्री टर्म है, टाइम से पहले पैदा हुआ है तो उसकी डोज रहेगी आपकी zero point five M G, ठीक है? नेक्स्ट क्या करोगे? आइडेंटिफिकेशन ऑफ़ बेबी, ठीक है? अब आपने क्या करना है, बेबी का नाम तो खैर अभी नहीं होगा तो लेकिन फिर भी आप लिखोगे क्या, बेबी के नाम की बजाय आप वहाँ पे लिखोगे मदर नेम, फादर नेम, ठीक है? टाइम ऑफ़ birth, किस टाइम पे बच्चा पैदा हुआ है, बे, बेबी का जो सेक्स है वो क्या है, बॉय है या फीमेल है। और आप क्या करोगे, फिंगरप्रिंट, मतलब जो भी फाइल रहेगी मदर की और बेबी की, उसमें क्या करोगे, फिंगरप्रिंट लोगे मदर के और बच्चे के आपने लेने होते हैं फुटप्रिंट्स, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप मतलब एक आइडेंटिफिकेशन बैंड की तरह या फिर ये सारी चीज़ें आप लिख के एक आइडेंटिफिकेशन बैंड पे बच्चे के हाथ या पैर पे आप उसको टाई कर दोगे, ठीक है, ताकि इससे पता चले कि कौन सा बेबी किस मदर का है। नेक्स्ट जो टेंथ आपकी केयर आती है वो है transfer of baby according to the level of care required, ठीक है। अब आपने देखिए हर चीज़ को मेंटेन कर लिया है, आपने बच्चे को अच्छे से रिसीव किया, एयरवे मेंटेन कर दिया, टेम्परेचर मेंटेन कर दिया, डॉक्यूमेंटेशन कर दी है, केयर कर दी है, कॉर्ड को कट कर दिया है, इंजेक्शंस लगा दिए हैं, ठीक है, आइडेंटिफिकेशन बैंड आपने बच्चे के हाथ पे टाई कर दिया है। उसके बाद आप क्या करोगे, बेबी को ट्रांसफ़र करोगे according to the level of care required, ठीक है। अगर आपका बेबी नॉर्मल है, सारे वाइटल साइन नॉर्मल है बेबी के, तो आप उसको क्या करोगे, वार्ड के अंदर शिफ्ट कर दोगे, पोस्ट नेटल वार्ड के अंदर मदर के पास, ताकि ब्रेस्ट फीडिंग कर सके, ठीक है। इसके बाद का जो पॉइंट रहेगा, अगर आपका बेबी नॉर्मल है तो आप उसको कहाँ शिफ्ट करोगे, पोस्ट नेटल वार्ड में मदर के पास ब्रेस्ट फीडिंग के लिए, ठीक है। अगर तो आपका बेबी मतलब प्री टर्म है या लो बर्थ वेट बेबी है या फिर उसको किसी तरह का कोई और दिक्कत है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है, ऐसी कोई कंडीशन है, तो उस कंडीशन में आप बेबी को क्या करोगे, निक्कू के अंदर भेजोगे। निक्कू क्या है आपका नियोनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट है, वहाँ पे आप बच्चे को भेजोगे, ठीक है। तो जिस तरह की उसको केयर की जरूरत है उस हिसाब से आप बेबी को क्या कर दोगे, ट्रांसफ़र कर दोगे। तो ये टेन स्टेप्स थे आपके immediate care of newborn at birth जो आपने करने होते हैं। सो थैंक यू गाइज, ये टॉपिक यहीं तक था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.